हेलो फ्रेंड्स, शीतला सप्तमी आने वाली है तो राजस्थान में तीन चार चीज़ें शीतला सप्तमी पर इस तरह से ज़रूर बनाई जाती हैं। तो उसी में से एक रेसिपी आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ। बहुत ज़्यादा आपको पसंद आएगी और इस शीतला सप्तमी पर आप भी जो है इस तरह से ये स्वीट बनाकर माता रानी को भोग लगाइए। तो इसे बनाने के लिए कुछ ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। दो से तीन चीज़ों में जो है ये रेसिपी बन के रेडी हो जाती हैं। तो इसके लिए मैंने एक चम्मच भर के देसी घी ले लिया है। कढ़ाई में कढ़ाई को गर्म कर लिया है। घी को अच्छे से मेल्ट कर देंगे। घी को मेल्ट होने के बाद जो है मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कटोरी भर के दलिया है ये गेहूँ का। सारा मेजरमेंट मैं आपको इसी कटोरी से बताऊंगी, कोई आपको अलग से कप वगैरह जो है मेजरमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए कटोरी से मैं आपको बताऊँ तो आधी कटोरी से भी कप मैंने यहाँ पर देसी घी लिया है। एक कटोरी मैंने यहाँ पर ले लिया है गेहूँ का दलिया। अभी हम अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको अच्छे से भूनेंगे। दलिया को भूनने में हमें जो है बीस से पच्चीस मिनट आराम से लग जाएंगे, लेकिन दलिया हमारा जो है लो फ्लेम पर ही भुने फ्रेंड, इससे जो है आपकी रेसिपी बहुत ज़्यादा टेस्ट बनेगी। तो ये देखिए दलिया को इसी तरह से लगातार चलाते हुए मैं भून रही हूँ। तो अभी देखिए दो मिनट हुए हैं और दो मिनट में जो है हल्की सी जो है खुशबू आने लगी है। तो दूसरी तरफ इसी के लिए गर्म पानी चढ़ाने के लिए रख देंगे, क्योंकि इसी के साथ में हमें जो है गर्म पानी भी चाहिए होता है। तो एक कप हमारा जो है दलिया था, तो चार कप मैंने यहाँ पर बर्तन में गर्म पानी रख दिया है। ऊपर से हम इसके ऊपर ढक्कन लगा देंगे। जब तक हमारा दलिया यहाँ पर भुनेगा तब तक दूसरी तरफ जो है हमारा गर्म पानी भी तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए कुल जो है पाँच मिनट हो चुके हैं। दलिया देखिए अच्छे से जो है भुनना स्टार्ट हो चुका है। हल्का सा जो इसके अंदर से वाइट पार्ट जो होता है गेहूं का वो निकलना स्टार्ट हो गया है। तो अभी देखिए फ्रेंड लगातार चलाते हुए मुझे यहाँ पर दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं और दलिया देखिए काफ़ी हद तक भून चुका है। पाँच मिनट हम इसे और भुनेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं कि दलिया का कलर जो है वो काफ़ी हद तक चेंज हो चुका है, काफ़ी ब्राउन कलर आ चुका है और इसके अंदर से जो है हल्की हल्की सी खुशबू भी आने लगी है। तो पाँच मिनट यहाँ पर और भुनेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड पाँच मिनट हो चुके हैं, दलिया अच्छे से भुन चुका है। तो अभी हम डालेंगे इसके अंदर गर्म पानी। तो गर्म पानी डालते समय फ्रेंड आज अपने जो है हाथ का ध्यान रखें, पानी के छींटे बहुत उछलते हैं। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ऊपर से पानी डालें। तो देखिए थोड़ा थोड़ा करके हमें पानी डाल देना है। जितना हमने यहाँ पर पानी उबाला था वो पूरा पानी इसके अंदर हम डाल देंगे। गैस की फ्लेम अभी यहाँ पर हाई पर रहेगी। दलिया जब तक भुने तब तक गैस की फ्लेम जो है स्लो पर रखें, उसके बाद में फ्लेम को हाई कर दीजिए। अभी हम हाई फ्लेम पर दलिए को अच्छे से पानी सोखने तक पकाएंगे। तो ये देखिए दूसरी तरफ जब तक हमारा दलिया पक रहा है, यहाँ पर मैंने ले लिया है काफ़ी सारा गुड़। तो गुड़ को मैं यहाँ पर अच्छे से काट दूँगी चाकू से।
आप चाहे तो तोड़ भी सकते हैं, लेकिन ये गुड़ जो है काफ़ी सॉफ्ट होता है। मैं हमेशा जो है इसी गुड़ का यूज़ करती हूँ, बहुत ही अच्छा गुड़ है। मैं इसे चाकू के नाम से गुड़ से जो है लाती हूँ। राजस्थान में ये काफ़ी जगह पर मिलता है, लेकिन अभी जो है कुछ कुछ जगहों पर बाहर भी ये मिलने लगा है। आपके वहाँ पर कैसा गुड़ मिलता है कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो ये लीजिए, सारा गुड़ जो है मैंने इस तरह से चाकू से काट लिया है। इसको भी मैं आपको मेजर करके बताऊंगी कि कितना गुड़ हमें यहाँ पर लगेगा। तो यहाँ पर मैंने सेम कटोरी ले ली है, तो उसी कटोरी से मैंने यहाँ पर एक कटोरी गुड़ ले लिया है। थोड़ा सा ऊपर तक भरेंगे ये। तो ये देखिए, एक कटोरी मैंने गुड़ ले लिया है। बाकी जो गुड़ है उसको हम साइड में रख देंगे। अभी देखिए हाई फ्लेम पर पकाते हुए दो मिनट हुए हैं। पानी देखिए काफ़ी हद तक सोख हो चुका है। थोड़ा पानी और बचा है, लेकिन पूरा पानी हमें जो यहाँ पर सोख करना है, बिल्कुल भी पानी नहीं बचना चाहिए। अभी गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम कर दी है। मीडियम फ्लेम पर अभी हम इसे पाँच मिनट तक तो और पकाएंगे। तो इसे आराम से पकने दीजिए फ्रेंड। आप चाहे तो यहाँ पर ढक्कन भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर बिना ढक्कन लगाए इसे पका रही हूँ। तो फ्रेंड अभी आप जो है समझ गए होंगे कि आज हम क्या बना रहे हैं। तो फ्रेंड आज हम बना रहे हैं Rajasthani lapsi. बहुत टेस्ट बनती है, एकदम सिंपल सा तरीका आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। आपको कैसा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। तो अभी देखिए मैंने लगा दिया इसके ऊपर ढक्कन। दो मिनट हम ढक्कन लगाकर पकाएंगे इसको। तो ये देखिए अभी दो मिनट के बाद देखिए काफ़ी हद तक जो है इसके अंदर जो भी पानी था मॉइस्चर वो चला गया है। अभी बिल्कुल भी पानी इसके अंदर नहीं बचा है। तो अभी हमने जो गुड़ काट के रखा था वो हम इसके अंदर डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर गुड़ का पानी भी करके डाल सकते हैं, लेकिन ये गुड़ काफ़ी सॉफ्ट होता है तो हमें यहाँ पर गुड़ का पानी करने की अलग से ज़रूरत नहीं है। ये एकदम सबसे सिंपल तरीका है और सबसे बेस्ट तरीका है एकदम lapsi को परफेक्ट बनाने का। एकदम खिली खिली और दानेदार lapsi हमारे यहाँ पर बनकर तैयार होगी। दो मिनट तक हम इसको देखिए ढक्कन लगाकर पकाएंगे। दो मिनट में देखिए गुड़ हमारा जो है यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो गया है, लेकिन अभी हमारी lapsi तैयार नहीं हुई है। अभी हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे जब तक गुड़ का पानी अच्छे से नहीं सोख हो जाता। तो पाँच मिनट का टाइम और लगेगा। गैस की फ्लेम हमारे यहाँ पर मीडियम रहेगी। फिर से देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं। अभी तो देखिए थोड़ा सा जो है मुझे यहाँ पर और मॉइस्चर नज़र आ रहा है, तो दो से तीन मिनट इसको हम और पकाएंगे। अभी मैंने यहाँ पर थोड़े से काजू और बादाम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं, तो उसको हम डाल देंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हैं। तो फ्रूट ड्राई फ्रूट डालने के बाद इसको अच्छे से कर देंगे मिक्स। आप यहाँ पर इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं, नारियल का खोपरा भी डाल सकते हैं फ्रेंड, लेकिन ये मैं दोनों फ़िलहाल नहीं डाल रही हूँ। तो अभी देखिए फिर से देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। lapsi आप कलर देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। और देखिए पूरा पानी इसने सोख कर लिया है, बिल्कुल भी पानी नहीं बचा है। इसने देखिए घी आप देख सकते हैं साइड में किनारे में इसने घी छोड़ दिया है। तो अभी हम इसको एक घंटे के लिए ऐसे ही गैस बंद करके छोड़ देंगे।
एक घंटे के बाद देखिए फ्रेंड, आप देख सकते हैं कि lapsi हमारी कितनी खिली खिली बनी है, बहुत ही प्यारी लग रही है। और आप देख सकते हैं एक एक दाना जो है इसका खिला खिला बना है। इसे आप ठंडा ठंडा जो है सर्व कीजिए। lapsi फ्रेंड ठंडी ही ज़्यादा टेस्ट लगती है, गरम गरम इसे जो है ज़्यादा नहीं खाया जाता। तो फ्रेंड इस शीतला सप्तमी पर आप भी जो है इस तरह से माता रानी को अपने हाथ से lapsi बनाकर भोग लगाइए। बहुत टेस्ट बनी है फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है। राजस्थान में हर बार मेरे घर में मेरी मम्मी इसी तरह से बनाती हैं। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यही तक का था। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें। अगर आपने एक बार भी इस तरह से lapsi बनाकर ट्राई की तो हर बार जो है आप इसी तरह से बनाना पसंद करेंगे। और आप देख सकते हैं कि एक एक दाना जो है मोती की तरह खिला खिला बना है। इतनी स्वादिष्ट lapsi बनकर तैयार हुई है और कलर आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। तो फ्रेंड एक बार जो है आप भी इस तरह से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे कमेंट करके बताइए आपको रेसिपी कैसी लगी है। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें। बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल नहीं भूलें। मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे और अपना ध्यान रखें।